वे व्यक्ति जो कम समय में सफल बन जाते हैं, वे लोग क्या करते हैं, आइए जानें। कुछ लोग अपना गोल लक्ष्य छोटा सेट करते हैं और उसे हासिल करके खुश हो जाते हैं, जबकि कुछ लोग अपना गोल बड़ा सेट करते हैं लेकिन उसे हासिल नहीं कर पाते। ऐसे में व्यक्ति को हमेशा सोच समझकर अपना लक्ष्य चुनना चाहिए। नंबर दो है, व्यक्ति को हमेशा वही काम करना चाहिए जिसमें उसकी रुचि हो। ऐसे करने से व्यक्ति उस काम को सफलता पाने के लिए दिन रात मेहनत करता रहता है। तीसरा नियम है, सफलता को पाने के लिए व्यक्ति को अपनी लाइफ संतुलित बनानी चाहिए। कई बार पारिवारिक, व्यावसायिक कलह के कारण भी व्यक्ति सफल नहीं हो पाता है। चौथी प्रमुख बात है, कहावत है कि असफलता का अर्थ है कि सफलता का प्रयास पूरे मन से नहीं किया गया। असफलता किसी भी काम को दोबारा से करने का मौका देती है, ऐसे में उस काम को अच्छी तरह से करना चाहिए। नेक्स्ट है, हर रोज़ व्यक्ति को कई तरह के लोग मिलते हैं। यह व्यक्ति ज़रूरी है कि आप लोगों के साथ कैसे रिश्ते रखते हैं। किसी तरह का विवाद आपके सफलता के रास्ते का रोड़ा बन सकता है, ऐसे में विवाद से हमेशा बचना चाहिए। नेक्स्ट कहा जाता है कि नए विचार की नई क्रांति को जन्म देती है, ऐसे में नए विचारों, नई प्लान बनाने से पीछे नहीं हटना चाहिए। सातवें स्टेप में बताया गया है कि व्यक्ति के अंदर आत्मविश्वास होना बहुत ज़रूरी है। मन में हमेशा यह भरोसा होना चाहिए कि जो मैंने सपना देखा है वह पूरा हो सकता है। आठ नंबर में बताया गया है कि जब भी हम कोई काम करते हैं तो हर किसी से सलाह लेते हैं, लेकिन हमेशा हमें अपने मन की सुनकर ही फैसला लेना चाहिए।